केआरके और सलमान खान के मामले की आज Court में सुनवाई थी। आज Court में ऐसी क्या बात हुई कि केआरके ने खुद को अमिताभ बच्चन डिक्लेयर कर दिया। केआरके ने कहा कि आज की बात से ऐसा लगता है कि जैसे मैं Critics की दुनिया का अमिताभ बच्चन हूं। केआरके ने यह भी कहा कि उनको लोगों के तारीफों के कॉल्स आ रहे हैं और लोग कह रहे हैं कि इससे पहले मैं Critics को सीरियसली नहीं लेता था, लेकिन आपको देखकर लगा कि Critics में भी दम है। ऐसा क्या कहा Court में जज ने कि केआरके इतना खुश हो रहे हैं। Court में आज केआरके और सलमान खान के मामले की जो सुनवाई थी उसमें एक और नया मामला जोड़ दिया गया है। ये मामला सलमान खान की तरफ से जोड़ा गया है और केआरके पर कंटेम्प्ट ऑफ Court ऑर्डर इसका नया इल्जाम लगाया गया है, जिसका मतलब ये है कि पिछली सुनवाई में केआरके को स्ट्रिक्ट ऑर्डर्स दिए गए थे कि सलमान खान का, सलमान खान के रिलेटेड फिल्मों का या लोगों का जिक्र नहीं करना है। उसके बावजूद केआरके ने सलमान खान के बारे में, उनके इर्द गिर्द के लोगों के बारे में और उनकी फिल्मों के बारे में बात की, जिसके बाद सलमान खान के वकील ने Court से रिक्वेस्ट की कि इस पर कंटेम्प्ट ऑफ Court के तहत भी कार्रवाई की जाए। सलमान खान के वकील ने कहा है कि केआरके सलमान खान, उनकी फिल्में, उनके प्रोजेक्ट्स और उनके रिलेटेड जितने भी वेंचर्स हैं उनके बारे में कोई भी बात नहीं कर सकता है। आपको बता दें कि Radhe फिल्म के रिव्यू के बाद दोनों का ये झगड़ा शुरू हुआ था, जिसके बाद सलमान खान ने केआरके पर डिफेमेशन केस किया था और उसकी पहली सुनवाई हुई थी। तब केआरके ने कह दिया था कि उन्हें नोटिस पढ़ने का टाइम नहीं मिला, इसीलिए उन्हें अगली तारीख चाहिए। अगली तारीख आज थी, तो आज सलमान की तरफ से कंटेम्प्ट ऑफ Court का एक नया इल्जाम उनके ऊपर लगाया गया है। 11 तारीख को, 11 जून को फिर से इस मामले की सुनवाई होगी। जहां एक तरफ Court से ये रिपोर्ट आई है, वहीं केआरके तो अलग ही धुन में है। केआरके ने एक के बाद एक ट्वीट्स किए जिसमें कहा कि क्या कभी बॉलीवुड इंडस्ट्री में किसी Critics को लेकर इतना खौफ देखा जितना डॉक्टर केआरके का है। ये पावर है सच्चाई की, सच्चाई बड़े बड़ों की नींद उड़ा देती है। इसके आगे केआरके ने बिना किसी का नाम लिखे हुए कहा, क्या गधे लुखे, किसी और को डराना, जाना यहां से। इसके आगे केआरके ने कहा, एक बात तो तय है कि किसी ने, किसी में उन्होंने जिक्र किसी का नहीं किया, लेकिन सब समझते हैं कि केआरके यहां पर किसकी बात कर रहे हैं। तो केआरके ने कहा कि किसी ने मुझे अपने से बड़ा स्टार मान लिया है, तभी तो मुझसे लड़ रहा है। चलो अच्छा है देर से आए लेकिन दुरुस्त आए। और अगला ट्वीट तो बवाल वाला है। अगले ट्वीट में केआरके ने कहा है कि एक बात तो साबित कर दी कि हम Critics की दुनिया के अमिताभ बच्चन हैं। जहां हम खड़े होते हैं लाइन वहीं से शुरू होती है। क्यों सर अमिताभ बच्चन? इसमें उन्होंने अमिताभ बच्चन को भी टैग किया है। तो कुछ इस तरीके से केआरके ने अब खुद को number one Critics doctor KRK के साथ साथ Critics की दुनिया का अमिताभ बच्चन घोषित कर दिया है।